नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वीडियो गुरु में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं नंबर सिस्टम में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट की। आप सबने सुना होगा इसका नाम, जिसे हम लोग कहते हैं डिवीजन यानी भाजकता। यानी आप जब किसी चीज को भाज्य कर रहे हो यानी डिवाइड कर रहे हो तो वो जो प्रोसेस है उसे हम डिवीजन कहते हैं। अब यहाँ पे हम लोगों ने कुछ टर्म सुने जैसे कि डिविडेंड, डिवीजर, क्वोशेंट, रिमाइंडर यानी भाजक, भाज्य, भाग्यफल, भागफल, भाग्यफल नहीं है ना, राशि नहीं, भागफल और शेषफल। इस तरीके के बहुत सारे टर्म्स हम लोगों ने सुने, पर होते क्या हैं, कैसे इनकी प्रेजेंटेशन होती है और किस तरीके से ये चलते हैं, उसकी अभी हम लोग बात करेंगे बच्चों। तो डिवीजन की जब भी बात आती है तो आपके सामने एक कंडीशन आती है कि relationship between divisor, dividend, quotient and remainder, यानी कि भाजक, भाज्य, भागफल और शेषफल के बीच में संबंध क्या है। तो अगर मैं बात करूं तो डिवीजर क्या होता है, जिस नंबर से हमें डिवाइड करना है, ठीक है, यानी ये हो गया भाजक। भाजक या डिवीजर क्या है, जिस नंबर से हमें डिवाइड करना है। अब जिस नंबर को डिवाइड करना है, जिस नंबर को डिवाइड करना है वो हो गया हमारा डिविडेंड यानी भाज्य। अब इससे ये जितनी बार जाएगा, जितनी बार जाएगा वो हमारा हो गया कोशेंट यानी भागफल। और इन दोनों के प्रोडक्ट को अगर इसमें से माइनस कर दूं, यानी इन दोनों का मल्टीप्लाई करके माइनस कर दूं डिविडेंड से, तो मेरे पास जो बचेगा वो हो गया शेषफल। यानी अगर मैं कहता हूं मान लीजिए 12 है, 12 को अगर मुझे 5 से डिवाइड करना है तो 5 दूनी 10 होता है, तो 5 टू जा 10। तो ये आपका हो गया डिवीजर, ये आपका हो गया डिविडेंड, ये आपका हो गया कोशेंट, और इन दोनों के प्रोडक्ट को अगर इसमें से माइनस कर दूं तो जो मेरे पास वैल्यू बचकर आई वो मेरे पास हो गया रिमाइंडर। वो मेरे पास क्या हो गया, रिमाइंडर हो गया। यही कॉन्सेप्ट पर ये चलता है। अब यहां पे हम लोग क्या करते हैं, हम कहते हैं कि अभी डिवीजर इंटू कोशेंट यानी 5 इंटू 2 कर दूं और इसमें अगर रिमाइंडर जोड़ दूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, डिविडेंड आ जाएगा। मेरे पास क्या आ जाएगा, डिविडेंड आ जाएगा जो 12 था। बात समझिए ना कि यहां पे हम क्या कर रहे थे कि डिविडेंड में से डिवीजर और कोशेंट के प्रोडक्ट को माइनस कर दे रहे थे, डिविडेंड में से माइनस कर दे रहे थे डिवीजर और कोशेंट के प्रोडक्ट को, तो मेरे पास रिमाइंडर बच रहा था। ये वाला पार्ट अगर मैं इधर ले आया तो प्लस का हो जाएगा माइनस से, ये जो माइनस वाला पार्ट है इस तरफ आएगा तो प्लस का हो जाएगा। तो यहां पे फॉर्मूला बन गया कि डिविडेंड जो है वो बराबर हो जाएगा divisor into quotient plus remainder, यानी जो भाज्य है वो बराबर हो जाएगा भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। क्या हो जाएगा, भाज्य बराबर हो जाएगा भागफल, भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। क्लियर है बात? ये एक छोटी सी कंडीशन अगर आपको याद है तो आप बड़ी आसानी से सवालों को सॉल्व कर सकते हैं। कैसे देखते हैं, ठीक है। एक सवाल आपके सामने इस तरीके से आया जहां पे लिखा है a number when divided by 37 leaves remainder 8 and the value of the quotient is 35, find the number. देखिए आपसे क्या कहा जा रहा है, मान लीजिए यहां पे कोई एक नंबर है, ठीक है, x, ठीक है। जब इस x को मैं 37 से डिवाइड करता हूं तो ये 35 बार जाता है और 37 इंटू 35 अगर इसके प्रोडक्ट में से मैं वैल्यू माइनस कर देता हूं, ठीक है, तो मेरे पास शेषफल 8 बचता है। तो मेरे पास शेषफल क्या बचता है, 8 बचता है। अब आपसे कह रहे हैं वो नंबर ज्ञात करें, आपसे क्या कहा जा रहा है, वो नंबर ज्ञात करें। अब हमारी अप्रोच क्या है पहले उसकी बात करते हैं। तो हम सीधे सीधे नंबर यानी डिविडेंड की वैल्यू ले लेंगे 37 यानी भाजक इंटू 35 यानी भागफल और प्लस का 8 कर देंगे यानी शेषफल। 37 इंटू 35 कैसे निकालेंगे, इन दोनों के बीच का दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स हैं तो क्या करेंगे, इन दोनों के बीच का जो नंबर है उसका स्क्वायर करके माइनस वन, इन दोनों के बीच का नंबर जो है उसका स्क्वायर करके माइनस वन। अब 36 का स्क्वायर कितना होता है, 1296, उसमें से एक हटा दिया तो बारह सौ पिचानवे, कितना आ गया बारह सौ पिचानवे। और बारह सौ पिचानवे से अगर मैंने आ, आ, मैं आठ अगर मैंने जोड़ दिया, बारह सौ पिचानवे में आठ जोड़ दिया तो मेरे पास आ गया 1303। मेरे पास क्या आ गया, 1303 आ गया, यानी ऑप्शन सेकंड 1303 वह एक हजार तीन सौ तीन, one thousand three hundred and three हमारा सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सेकंड। ठीक है, फॉर्मूले पे डायरेक्ट बेस सवाल था। चलिए इतनी बात सबको क्लियर है, डायरेक्ट वैल्यूज रखनी थी, कोई यहां पे ज्यादा दिमाग नहीं लगाना था। अगले सवाल की बात करते हैं। अब यहां पे क्या कह रहे हैं, एक संख्या को जब 315 से विभाजित किया जाता है, किससे विभाजित किया जा रहा है, 315 से विभाजित किया जा रहा है, तो शेषफल 46 है। ठीक है, जब 315 से डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर 46 प्राप्त हो रहा है। इसके अलावा आ, आ, जो क्वोशेंट है यानी जो भागफल है वो 7 प्राप्त हो रहा है। तो संख्या ज्ञात कीजिए, वीडियो पॉज करिए, सॉल्व करिए, फिर मैं इसका आंसर बताता हूं। मुझे पूरी उम्मीद है आप सबका आंसर इसका आ जाएगा, आप सभी का आंसर इसका आ रहा होगा। आप लोग एक बार सॉल्व करके मुझे जल्दी से ये बताएं इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, सबका आंसर आ रहा है बच्चों। चलो देखते हैं कैसे आंसर आएगा। ध्यान से देखो, आपको क्या करना था, 315 इंटू सात प्लस में फोर्टी सिक्स, यही हो रहा है। तीन सौ पंद्रह इंटू सात प्लस का फोर्टी सिक्स नंबर आ जाएगा। तो पंद्रह सत्ते एक सौ पांच यानी जीरो फाइव, एक कैरी, इक्कीस और एक बाईस, प्लस का फोर्टी सिक्स, प्लस का फोर्टी सिक्स यानी कि two two five one, two two five one. Clear है बात? अब देखो यहां पे हमें क्या करना है, यहां पे हमें एक सिंपल सा लॉजिक चेक करना है। आ, अगर हम चाहें कि अगर मैं उस नंबर से, इसमें से अगर मान लो 46 माइनस कर दूं, इसमें से अगर मैं 46 माइनस कर दूं तो मेरे पास कितना बचेगा? 45 हटाऊंगा तो, आ, 2160, एक और कम कर दूंगा तो 2159। मुझे बस इतना चेक करना है क्या ये 7 से डिविजिबल हो रहा है, क्योंकि जो भी वैल्यू 46 को माइनस करने के बाद आएगी, 46 को अगर इसमें से हटा दूंगा तो मेरे पास क्या आ रहा है तीन सौ पंद्रह इंटू सात, यानी यहां पर जो वैल्यू आ रही है 2159 7 से डिविजिबल होनी चाहिए, नहीं है, आंसर नहीं हो सकता। मेरे पास आ रहा है बाईस पच्चीस, बाईस पच्चीस, अगर इसमें से मैं क्या हटा दूं, छियालीस हटा दूं, पहले मैंने 45 हटाया तो मेरे पास बचा इक्कीस अस्सी, इक्कीस अस्सी में से मैंने एक और हटा दिया, ये हो गया इक्कीस सेवन नाइन, two one seven nine, नहीं हो रहा 7 से डिविजिबल, आंसर नहीं है। अगर मैंने 46 इसमें से हटाया तो मेरे पास कितना बचेगा, बाईस पिचानवे, बाईस पिचानवे बचेगा। अगर मैंने इसे 7 से डिवाइड किया तो ये भी 7 से डिविजिबल नहीं हो रहा। अब मैंने यहां से 46 माइनस किया तो मेरे पास कितना बच रहा है, बाईस जीरो पांच, बाईस जीरो पांच को मैंने, अ, डिवाइड किया 7 से, ये जा रहा है 315 बार, यानी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, यही आंसर हो गया ऑप्शन से। लेकिन यहां पे क्या हो जा रहा है, आपने देखा कैलकुलेटिव हो जा रहा है। आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं बच्चों, पर वो कैलकुलेटिव हो जाएगा क्योंकि हर ऑप्शन में आपको हिट एंड ट्राई करके देखना पड़ेगा। अगर पहले में ऑप्शन में मिल जाए तो अच्छी बात है, या आखिरी में मिल जाए, या आप आखिरी से स्टार्ट कर रहे हो, लेकिन अगर चारों चेक करने पड़ रहे हैं और उसके बाद आंसर मिल रहा है तो बहुत लेंदी हो जाएगा। चलिए बात करते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल भी बहुत प्यारा सा सवाल है। यहां पे कहा जा रहा है इन अ डिवीजन प्रॉब्लम, कहीं पे डिवीजन कर रहे हैं हम, ठीक है। The divisor is 12 times the quotient, यानी जो आपका डिवीजर है वो 12 टाइम्स ऑफ क्वोशेंट है, ठीक है, and 15 times of the remainder, और यही वैल्यू 15 टाइम्स है रिमाइंडर के।
If the remainder is 16, अब आपसे कह रहे हैं अगर रिमाइंडर जो है वो 16 है, रिमाइंडर 16 है तो 15 इंटू सोलह कर सकते हैं, ये हमारे पास 240 आ गए। अगर ये 240 है तो इक्वल टू 12 क्यू रख देंगे, क्यू की वैल्यू 20 आ गई, क्यू की वैल्यू 20 आ गई। डी की वैल्यू आपके पास 240, क्यू की वैल्यू 20 और आर की वैल्यू हमें दे रखी है 16। अब आपसे पूछा जा रहा है डिविडेंड क्या होगा, यानी भाज्य क्या होगा। भाज्य कैसे निकालेंगे? भाजक यानी डिवीजर 240 इंटू कोशेंट यानी भागफल प्लस का शेषफल, प्लस का शेषफल। तो 240 इंटू बीस, four eight double zero plus का सोलह, four eight one six, four eight one six option third है, यही हमारा सही जवाब। Four eight one six option third है, यही हमारा सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है बात? तो हमने दिमाग क्या लगाया है यहां पर कि जो डिवीजर है वो 12 टाइम ऑफ कोशेंट है और जो डिवीजर है वो 15 टाइम्स ऑफ रिमाइंडर है। अगर रिमाइंडर 16 है तो हम क्या करेंगे, 15 इंटू सोलह यानी 240 हमारे पास डिवीजर आ गया। अब 240 हमारे पास डिवीजर है, ये 12 गुना है कोशेंट का, तो अगर मैं इसे 12 से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास कोशेंट आ जाएगा यानी भागफल आ जाएगा जो हो जाएगा 20। तो मैंने क्या किया, मुझे डिविडेंड निकालना था यानी भाज्य निकालना था, तो मैंने क्या किया, भागफल इंटू भाजक यानी डिवीजर इंटू कोशेंट यानी 240 इंटू बीस, चार, चार हजार आठ सौ, और उसमें रिमाइंडर जोड़ दिया यानी शेषफल जोड़ दिया। 4800 में 16 जोड़ा तो मेरे पास आंसर आ गया 4816। सही है, तो ऑप्शन थर्ड हमारा सही जवाब। अब बात करते हैं रिमाइंडर जो पार्ट आ रहा है यानी शेषफल जो आ रहा है, ये एक बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है। इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है, यहां पे अभी मैं फर्दर भी हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। नेगेटिव रिमाइंडर क्या होता है, दो कभी नेगेटिव रिमाइंडर को हम यूज नहीं करते हैं एक्चुअली, मतलब ये, अ, वर्चुअल है, रिमे-, अ, रियल वर्ल्ड में नहीं है, एक्चुअल, अ, वर्चुअल में आप नेगेटिव रिमाइंडर लेते हैं और उसका इस्तेमाल करते हैं इमेजिनरी पार्ट की तरह, उससे आपके सवाल आसान हो जाते हैं। अभी हम उतने पार्ट पे अभी नहीं बात करेंगे, लेकिन हम लोग जो मेन पार्ट पर बात करेंगे वो क्या है, ठीक है, उसको सुनिए। अगर आपके सामने कहीं एक नंबर लिखा है, मान लीजिए 56, एग्जाम्पल ले रहा हूं। अब अगर मैं इस नंबर को मान लीजिए कि, आ, 4 से डिवाइड करता हूं, आ, 4 से तो डिवाइड हो रहा है, मान लीजिए मैं इसे 9 से डिवाइड कर रहा हूं, ठीक है। अगर मैं इस 56 को 9 से डिवाइड करता हूं तो मुझे पता है ये 6 टाइम्स जाएगा, क्वोशेंट मेरा 6 होगा और नाइन सिक्स फिफ्टी फोर होता है तो रिमाइंडर 2 हो जाएगा। रिमाइंडर क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा।
ठीक, अगर अब मैं कहता मेरे को इसी नंबर को तीन से डिवाइड करना है, अगर मुझे इसी नंबर को तीन से डिवाइड करना है तो 56 डिवाइड बाय तीन करूंगा तो अब ये कितनी बार जाएगा, अब ये कितनी बार जाएगा आपका नाइन सिक्स फिफ्टी फोर था, अब तीन से इससे मैंने डिवाइड किया तो 18 बार जाएगा, 18 तीन चौवन, क्वोशेंट आपका एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर और रिमाइंडर फिर आपका आ गया दो। अब अगर यहां पे नंबर नहीं दिया होता और कंडीशन बनती, यानी मैं आपसे कहता कोई नंबर है x, इसे जब मैं 9 से डिवाइड करता हूं, ठीक है, x को जब मैं 9 से डिवाइड करता हूं मेरे पास रिमाइंडर आता है सेवन और मैंने आपको क्वोशेंट नहीं बताया। अब अगर मैं इसे तीन से डिवाइड करूं तो रिमाइंडर क्या आना चाहिए, अब रिमाइंडर क्या आना चाहिए। अब मैं कहूं मेरा कॉन्सेप्ट बिगड़ रहा है, क्यों बिगड़ रहा है, क्योंकि मुझे जब वैल्यू से डिवीजन होता है तब पता है, लेकिन अगर मैं ध्यान से देखूं कि अगर मुझे यहां पर x की वैल्यू माननी है तो मैं मान सकता हूं x नाइन से y टाइम्स जाएगा और रिमाइंडर सेवन दे देगा, ठीक है, x नाइन से y टाइम्स जाएगा और रिमाइंडर सेवन दे देगा। अब मुझे अगर तीन से डिवाइड करना है इस x को, यानी एक्चुअली मुझे इसी वैल्यू को तीन से डिवाइड करना है, एक्चुअली मुझे इसी वैल्यू को तीन से डिवाइड करना है। तो आप क्या करेंगे, आप यहां पर देखेंगे नाइन वाई, इसको मैंने अलग लिख दिया तीन प्लस सेवन डिवाइड बाय तीन अलग लिख दिया। तीन से ये आपका कितनी बार चला जाएगा, तीन से ये आपका तीन बार चला जाएगा, यानी यहां से कोई शेषफल नहीं आएगा, नीचे वाला पार्ट कैंसिल, खत्म हो गया। अब ये तीन से नहीं जा रहा है, यहां पर तीन से ये दो बार जाएगा और रिमाइंडर देगा एक, और यही हमारा रिमाइंडर हो, यही हमारा रिमाइंडर हो। अब उस केस में अगर हम बात करें, जब हमारा रिमाइंडर दो आ रहा था तो हमें क्या करना था, अगला रिमाइंडर फाइंड आउट करने के लिए कुछ नहीं करना था, इसी दो को तीन से डिवाइड कर देना चाहिए था, फिर से रिमाइंडर दो ही आता, वही हमारा आंसर आ रहा था। तो इस तरीके के सवालों में हम बस एक चीज देखते हैं, क्या करते हैं कि जो भी वैल्यू है, जो हमारा रिमाइंडर आ रहा है, उसी को दिए गए नए नंबर से डिवाइड करके बता देते हैं। पर कंडीशन क्या है, जैसे ये नौ था तभी तीन से डिवाइड हो पा रहा था कंप्लीटली, अब मान लो चार कर देता तो नौ को चार से डिवाइड करता तो यहां से भी रिमाइंडर आ जाता, और क्योंकि मैंने इस वैल्यू को माना था इस तरीके से नौ वाई प्लस सात, तो अगर अब इसे मैं चार से डिवाइड करता, अब मैं इसे चार से डिवाइड करता तो यहां से भी रिमाइंडर आता और वो डिपेंड करता वाई पर, वो डिपेंड क्या करता वाई पर। अब y की वैल्यू मुझे पता नहीं तो मैं ज्ञात नहीं कर सकता था, क्लियर। अच्छा दूसरी बात, अगर यहां पे अगर मैं किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देता, मैं कहता मान लो किसी नंबर को मैं जब नौ से डिवाइड करता हूं, ठीक है, मान लो आ, आपके सामने मैंने लिखा है फिफ्टी वन, नौ से ये कितनी बार जाएगा, क्वोशेंट हो जाएगा पांच, नाइन फाइव फोर्टी फाइव और रिमाइंडर आएगा सिक्स।
अब मैंने कहा इसी नंबर को अगर मैं पांच से डिवाइड करूं, अब इसी नंबर को मैं सॉरी पांच से मल्टीप्लाई कर दूं, यानी fifty one into five, fifty one into five. अब मैं कहूं आपसे रिमाइंडर क्या आएगा नौ से डिवाइड करने का, तो लॉजिक क्या कह रहा है, क्योंकि ये इक्यावन इंटू पांच हो रहा है, अगर मैं इसे नौ से डिवाइड करूं, नौ से डिवाइड करूं तो ये क्या हो सकता है, ये इस तरीके से लिखा जा सकता है पैंतालीस प्लस छह और इंटू पांच डिवाइड बाय नौ लिखा जा सकता है। कैसे लिखा जा सकता है, इक्यावन को लिखा पैंतालीस प्लस छह इंटू पांच डिवाइड बाय नौ। तो पैंतालीस प्लस छह को अगर मैं अलग ब्रेक करूं तो ये हो जाएगा पैंतालीस इंटू पांच डिवाइड बाय नौ प्लस छह इंटू पांच डिवाइड बाय नौ। यानी यहां से तो मेरे पास कोई रिमाइंडर नहीं आ रहा है, ये जो पोर्शन है यही मुझे रिमाइंडर देगा, ये जो पोर्शन है यही मुझे रिमाइंडर देगा। तो अब लॉजिक क्या कहता है कि अगर कभी आपके पास कोई रिमाइंडर ऑलरेडी दिया गया है, मान लीजिए आर वन, और आपसे कहा जा रहा है डिविडेंड में मल्टीप्लाई कर दिया गया है एक्स का। अब नया रिमाइंडर, पहले अगर यहां पे डिवीजर था मान लो ए, अब भी डिवीजर है ए, और अब आपसे कह रहे हैं नया रिमाइंडर ज्ञात करो। अब आपसे क्या कह रहे हैं, नया रिमाइंडर ज्ञात करो। तो हमें कुछ नहीं करना है, हमें पुराने रिमाइंडर में ये जिस नंबर का मल्टीप्लाई हो रहा है उसी नंबर का मल्टीप्लाई करके अब सेम डिवीजर से डिवाइड करके रिमाइंडर फाइंड कर लेना है, बस। ठीक है। तो मल्टीप्लाई होगा सेम कंडीशन, स्क्वायर होगा सेम कंडीशन, क्यूब होगा सेम कंडीशन, परसेंटेज में बढ़ेगा तब भी सेम कंडीशन। ठीक है। अब देखते हैं कैसे। देखिए यहां पे सवाल लिखा है, मान लीजिए आपसे कह रहे हैं a number when divided by eight leaves remainder seven. जब कोई नंबर आठ से डिवाइड होता है तो वो शेषफल सात देता है। Then find the number when the square of the same number is divided by eight. यानी जब कोई नंबर आठ से डिवाइड हो रहा है, मान लीजिए आठ से एक्स टाइम्स जाता है, शेषफल सात देता है। अब इस नंबर का स्क्वायर, इस नंबर का स्क्वायर अगर आठ से डिवाइड होगा तो शेषफल क्या देगा? अगर मैं चाहूं तो इसे लिख सकता हूं sixty four x square divide by eight, कोई रिमाइंडर नहीं आएगा, कंप्लीटली हो चुका है। फिर आपका आएगा आठ दूनी सोलह, है ना, two eight, eight seven fifty six, fifty six का दुगना कर देंगे एक सौ बारह एक्स डिवाइड बाय आठ, ये भी आपका फोर्टीन टाइम्स चला जाएगा, है ना। तो यहां से भी कोई रिमाइंडर नहीं आ रहा है। आखिरी में बचेगा सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन डिवाइड बाय आठ, यहां से आपका रिमाइंडर क्या बच रहा है, फोर्टी नाइन डिवाइड बाय आठ, शेषफल बचेगा एक, आठ सिंह अड़तालीस, शेषफल बचेगा एक, रिमाइंडर हो गया बात। तो इतनी प्रोसेस ना करते हुए हम सेम चीज करेंगे। क्या करेंगे, हमें पता है ये जो रिमाइंडर आ रहा है ना, इसका जो स्क्वायर होगा, जैसे हमने देखा 49 का स्क्वायर, इसका जो स्क्वायर होगा वही हमारा आठ से डिवाइड करने पर शेषफल देगा, बाकी सारा पोर्शन उधर चला जाएगा। तो सात का स्क्वायर हो गया 49, जो रिमाइंडर बच रहा था इसे सीधे आठ से डिवाइड किया, यहां से रिमाइंडर एक आया, वही मेरा आंसर हो गया। यहां से रिमाइंडर एक आया, वही मेरा आंसर हो गया। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। यहां पे कह रहे हैं क्या, a number when divided by 12 leaves remainder 5। अब जब किसी नंबर को 12 से डिवाइड करते हैं तो शेषफल 5 प्राप्त होता है। Then find the remainder when the product of the same number and 4, यानी जब उसी संख्या को मैं किससे मल्टीप्लाई कर दूं, 4 से, और भाग दूं 12 से, तो शेषफल ज्ञात करना है। देखो a number when divided by 12, कोई एक संख्या है मान लीजिए x, जब ये 12 से डिवाइड हो रही है तो शेषफल दे रही है 5। अब इस नंबर का 4 से मल्टीप्लाई कर दिया, अब 12 से डिवाइड किया है तो शेषफल कितना आएगा, कुछ नहीं करना, 4 का मल्टीप्लाई कर दो रिमाइंडर में और डिवाइड बाय 12, बस। शेषफल कितना था, 5 था ना इस केस में, तो आपको कुछ नहीं करना, पांच इंटू बारह, सॉरी पांच और चार से मल्टीप्लाई होना, पांच इंटू चार डिवाइड बाय बारह, पांच इंटू चार बीस, और बीस को बारह से डिवाइड कर दिया, रिमाइंडर बचा आठ, बारह एकम बारह, बीस माइनस बारह आठ, तो रिमाइंडर आपका आ गया ऑप्शन थर्ड एट। सही है, चलिए बहुत बढ़िया। इतनी बात भी क्लियर हो गई होगी सबको, इतनी बात में किसी को डाउट नहीं होगा, क्लियर हो चल रहा होगा। चलिए बात करते हैं अगले सवाल की, देखते हैं अगला सवाल क्या कह रहा है। अगले सवाल में आपको कहा जा रहा है number when divided by 28 leaves remainder 9। जब कोई नंबर को 8 से डिवाइड करते हैं तो वो शेषफल देता है 9। Then find the remainder when the cube of the same number. अब कह रहे हैं उसी संख्या का क्यूब को 28 से भाग दे रहे हैं, तो हमें कुछ नहीं करना, हमें क्या करना है, 9 का क्यूब कर देना है। क्या करना है, 9 का क्यूब कर देना है। 9 का क्यूब कितना हो जाएगा, सात सौ उनतीस, और इस सात सौ उनतीस को 28 से डिवाइड करना है, ठीक है। 28 से डिवाइड करना है तो मुझे पता है 28 से 700 चला जाएगा, 728 पूरा जाएगा। सात, देखो 28 से 700 चला जाएगा, मुझे पता है, ठीक है। कितनी बार जाएगा देख लो, ऐसे अगर मैं कहता हूं 700 डिवाइड बाय 28, तो 14 से ये चला जाएगा दो बार, 14 से ये आपका चला जाएगा 50 बार, 2 से ये चला जाएगा 25 बार। मुझे पक्का पता था 28 से जा रहा है। और 700 प्लस 28 ये भी 28 से चला जाएगा, कितनी बार, 26 बार। तो मेरा शेषफल यहां से कितना आएगा, 1।
अट्ठाईस इंटू छब्बीस, सात सौ अट्ठाईस, सात सौ अट्ठाईस इसमें से माइनस कर दिया, रिमाइंडर आ गया वन, यानी option one is the right answer. कुछ नहीं करना था तो आपको सिर्फ जो रिमाइंडर था उसका क्यूब करना। तो हमें क्या पता है, जब मल्टीप्लीकेशन आएगा तो हम मल्टीप्लाई करेंगे उस नंबर का रिमाइंडर से, फिर फर्दर डिवाइड कर देंगे। स्क्वायर आएगा तो रिमाइंडर का स्क्वायर करके डिवाइड करेंगे, क्यूब आएगा तो क्यूब का स्क्वायर क्यूब करके रिमाइंडर का फिर डिवाइड करेंगे, और हम इजीली इस तरीके के सवालों को सॉल्व करेंगे। चलिए आगे बात करते हैं। अब यहाँ पर सवाल आया, मैंने जैसा भी आपके साथ डिस्कस करा था स्टार्टिंग में कि जब किसी नंबर को 63 से डिवाइड करते हैं 48 रिमाइंडर आ रहा है। अगर उसी नंबर को मैं 9 से डिवाइड करूँ तो रिमाइंडर क्या आएगा? कुछ नहीं करना था, हमें क्या करना था, 48 रिमाइंडर आ रहा था, हमें पता है यही इफेक्ट डाल रहा है, तो अब इसे 9 से डिवाइड कर दो। 9 से ये कितनी बार जाएगा, 5 बार, और शेषफल आपका दे देगा 3। 9 पंजे 45 और रिमाइंडर हो जाएगा 3, तो आंसर हो गया 3। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था इस तरीके के सवाल में हम क्या करते हैं, सीधे सीधे जो भी रिमाइंडर आ रहा है उसे डिवाइड कर देते हैं नए डिवीजर से। लॉजिक, मान लो अगर नंबर x था, ठीक है, ये तिरसठ से जा रहा था मान लीजिए y टाइम्स, तो रिमाइंडर दे रहा था 48। अब ये 9 से डिवाइड हो रहा है, मैंने इस वैल्यू को 9 से डिवाइड किया, ये चला गया 7 बार, यानी यहाँ से कोई रिमाइंडर नहीं आ रहा है। रिमाइंडर कहाँ से आएगा, 48 को 9 से डिवाइड करने पर। 48 को 9 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर 3 आ रहा है, वही मेरा आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं, आगे क्या कह रहा है, a number when divided by 56 it leaves remainder 70। ठीक है, find the remainder if the same number is divided by 8। अब अगर इसी नंबर को 8 से डिवाइड करना है, बहुत सिंपल है, आपने पढ़ते ही साथ सॉल्व कर लिया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। क्या करना है, 17 को 8 से डिवाइड करना है, 17 को 8 से डिवाइड करना है, यहां पर एक रिमाइंडर आ गया। 17 को 8 से डिवाइड करना है, यहां पे आपका रिमाइंडर आ गया 1, 8 दूनी 16, रिमाइंडर आया 1। ठीक, तो option second is the right answer. अगला सवाल, चलिए वीडियो को पॉज करिए और आंसर देने का प्रयास करिए। चलिए उम्मीद करते हैं आप सबका आंसर आ गया होगा। क्या आंसर आया होगा, आ, यहां पर देखते हैं क्या किया होगा आप लोगों ने। 15 डिवाइड बाय 12, आंसर आ रहा होगा 3। 3 तो ऑप्शन में ही नहीं है, 3 तो ऑप्शन में ही नहीं है सर, क्या कर दिया। अब देखो यहां पर आप एक सवाल मैं आपको समझा रहा हूं, कंडीशन आपको क्लियर होगी यहां से, ठीक है।
मैंने आपसे अभी कहा कि जब नंबर लिखा जा रहा है तो वो पैंसठ एक्स प्लस पंद्रह के फॉर्म में लिखा जा रहा है, पैंसठ एक्स प्लस पंद्रह के फॉर्म में लिखा जा रहा है और मुझे इसको बारह से डिवाइड करना है, इसको भी बारह से डिवाइड करना है। पर जब मैं इसे बारह से डिवाइड करने जा रहा हूं, ये बारह से डिवाइड नहीं हो रहा, ये बारह से डिवाइड नहीं हो रहा है और रिमाइंडर दे रहा है। अब रिमाइंडर दे रहा है पांच, पर इसके साथ एक्स और दे रखा है, इसके साथ एक्स और दे रखा है। अब इसके साथ एक्स और देने की दिक्कत क्या कर रहा है? अब इसके साथ जो एक्स हमें दे रखा है उसकी वजह से हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि रिमाइंडर पांच होगा कि ज्यादा। कैसे? अब मान लो अगर ये एक्स की वैल्यू दो है तो ये 130 हो जाएगा, रिमाइंडर हो जाएगा दस। अगर ये x की वैल्यू तीन है तो कितना हो जाएगा? पैंसठ तिया एक सौ पिच-, अ, one ninety five, one ninety five बारह से डिवाइड करूंगा तो मेरे पास कितना हो जाएगा? वन नाइंटी टू, तीन बचेगा, तब मेरे पास रिमाइंडर तीन बचेगा। यानी अगर मैं बात करूं यहां पे ये x पर डिपेंड करेगा इसका रिमाइंडर क्या है, ना कि यहां पर। ये कंडीशन तो बाद में आएगी, जो भी रिमाइंडर आएगा उसमें आपको तीन ऐड करना पड़ेगा इस वाले के साथ, लेकिन यहां पर वैल्यू x पर डिपेंड कर रही है और x हमें पता नहीं है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा option fourth C and D. Answer क्या हो जाएगा? Option fourth C and D. यानी हम ज्ञात नहीं कर सकते। क्यों ज्ञात नहीं कर सकते? क्योंकि यहां पर ये जो नंबर है वो इससे पूर्ण तरह विभाजित नहीं है। तो अब आपको एक सवाल में एक कंडीशन याद रखनी होगी जब भी आपके सामने ऐसा सवाल आए, अगर ऑप्शन में सी एन डी दिया गया है, अगर ऑप्शन में अगर सी एन डी नहीं है तब तो सिंपली आपको क्या करना है, पंद्रह डिवाइड बाय बारह, आंसर तीन आ रहा होगा एग्जाम्पल। या यहां पे बारह की जगह तेरह होता, मान लो सी एन डी नहीं है, बारह की जगह तेरह होता तो आप क्या करते, पंद्रह को तेरह से डिवाइड करते, आंसर बता देते दो, ऑप्शन थर्ड सही जवाब। ठीक, सी एन डी नहीं होता, मान लीजिए कुछ और ऑप्शन होता, सी एन डी नहीं होता तो आप सीधे सीधे देखते कि पैंसठ और तेरह हमें देखने की जरूरत ही नहीं पड़ती। अब यहां पे क्योंकि सी एन डी दे रखा है, ऑप्शन में सी एन डी दे रखा है, तब मेरे पास क्या है कि आंसर सी एन डी भी हो सकता है। अब ये चेक करने के लिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले बारह को पैंसठ से चेक कर लूंगा। अगर बारह से पैंसठ डिवाइड हो रहा है तब तो मैं पंद्रह बारह को चेक करूंगा, अगर नहीं हो रहा है तो सीधे आंसर सी एन डी लगा दूंगा। ठीक, तो ये आपको चेक तभी करना है जब ऑप्शन में सी एन डी है, हर बार चेक करने की जरूरत नहीं है। अगर ऑप्शन में सी एन डी नहीं है यानी वो कंफर्म डिवाइड हो ही रहा होगा, वरना आंसर सी एन डी आता। अगर सी एन डी दे रखा है तब हम चेक कर लेंगे। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। चलिए बात करें अब इस सवाल की, इसे कैसे करेंगे। अब मैं इस सवाल को अगर करना चाहूं तो यहां पे क्या हो जाएगा, डी जो है वो मेरे पास अट्ठारह है, आर वन जो है वो मेरे पास कितना है, बारह है, Are to जो है वो मेरे पास सात है और आर थ्री जो है वो कितना निकालना है, वो हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। तो आर थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, बारह प्लस उन्नीस माइनस अट्ठारह यानी कि एक, तो हमारा आंसर हो गया वन। आंसर क्या हो जाएगा, वन। चलिए आगे बात करें अगले सवाल की। तो अगला सवाल क्या है, अगला सवाल ये रहा आप सभी के सामने। यहाँ पे कह रहे हैं when two different numbers are divided by the same number they leaves remainder 31 and 34। अब हमें पता है कोई एक नंबर है x, वो अगर d से डिवाइड हो रहा है तो रिमाइंडर दे रहा है हमें कितना, 31। अब अगर दूसरा नंबर है y, ये d से डिवाइड हो रहा है तो हमें रिमाइंडर दे रहा है 34। अगर इनके योग को मैं डिवाइड कर रहा हूं d से यानी उसी नंबर से, तो मेरे पास रिमाइंडर आ रहा है 15। अब मुझे डिवीजर चाहिए यानी d की वैल्यू चाहिए, मैं क्या करूंगा, 31 प्लस चौंतीस माइनस का 15, 31 प्लस चौंतीस हो गया आपका कितना, पैंसठ, पैंसठ में से 15 हटा दिया, 50 बचा, यही मेरा आंसर हो गया। तो option third 50 is the right answer. तो ये अगर आप कंडीशन याद रखते हैं, कई बार इस पर बेस सवाल आता है, आप बड़ी आसानी से बच्चों कर सकते हो। आगे बात करेंगे सक्सेसिव डिवीजन। अब सक्सेसिव डिवीजन या क्रमागत क्रमागत विभाजन होता क्या है। मान लीजिए आपके पास कोई एक नंबर है, मैं एक एग्जांपल के लिए ले लेता हूं 72। मैं 72 को 7 से डिवाइड करता हूं, 7 से डिवाइड करता हूं तो मेरा क्वोशेंट आ जाता है 10 और रिमाइंडर आ जाता है 2। अगर मैं इस रिमाइंडर को इग्नोर कर दूं, अगर मैं इस रिमाइंडर को इग्नोर कर दूं, अब मैं क्या करूं, इस 10 को फर्दर 3 से डिवाइड कर दूं। अब मैं 10 को फिर 3 से डिवाइड कर दूं तो ये 3 बार जाएगा, 9 हो जाएगा और रिमाइंडर आएगा 1। रिमाइंडर को इग्नोर करूं, जो मेरा भागफल आया यानी क्वोशेंट आया, उसे मैं फर्दर 2 से डिवाइड कर दूं, ये एक बार जाएगा, रिमाइंडर बचा 1। तो यहां पर इस तरीके से डिवीजन जब किया जाता है, यानी जब भागफल को फिर किसी नंबर से डिवाइड किया जाए, किसी नंबर को जब किसी नंबर से डिवाइड किया जाए, वहां से जो प्राप्त भागफल है उसे फिर दूसरे नंबर से डिवाइड किया जाए एंड सो ऑन प्रोसेस चलती चली जाए, तो ऐसे प्रोसेस को हम लोग कहते हैं सक्सेसिव डिवीजन या क्रमागत विभाजन। ठीक है, अब इसकी जो कॉन्सेप्ट है, ट्रिक है, वो क्या है, हम लोग ज्यादा मेहनत नहीं करते, हम लोग क्या करते हैं, एक प्रोसेस बनाते हैं इस तरीके से। ठीक, मैं कहता हूं कोई नंबर लिख लीजिए, यहां पे 72 जो लिखा था, पहले हमने इसे 7 से डिवाइड किया, 10 बार गया, रिमाइंडर बचा था 2। अब इस 10 को 3 से डिवाइड किया, 3 बार गया, रिमाइंडर बचा 1। जब इस ती, 3 को 2 से डिवाइड किया, एक बार गया 1। अब मान लीजिए मेरे पास ये वैल्यू नहीं दी गई होती, ये कहा जाता है ये नंबर डिवाइड हो रहा है 7 3 2 से और रिमाइंडर दे रहा है 2 1 1, यानी ये बीच वाली वैल्यू मुझे ज्ञात करनी है, तो मैं लॉजिक क्या लगा सकता हूं, ध्यान से देखिए यहां पर।
मुझसे क्या कहा जा रहा है, किसी नंबर को सात तीन दो से क्रमागत विभाजन किया जा रहा है, उसके बाद शेषफल आ रहा है दो एक और एक। तो अब मेरे को पता है यहाँ पर मेरा नंबर क्या आना चाहिए, वन। यहाँ पे नंबर क्या आना चाहिए, वन। उल्टा शुरू करेंगे। अब मैं ऐसा यहाँ पे क्या नंबर मानूं जो दो से एक बार जाएगा और रिमाइंडर देगा एक। दो से एक बार जाएगा यानी टू वन जा टू, इसको रखा यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू वन जा टू, और इसको वन में ऐड कर दिया तो टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री। यानी यहाँ पर जो नंबर आ रहा होगा वो तीन होगा। अब इसके ऊपर वाला नंबर क्या होना चाहिए, इसके ऊपर वाला नंबर वो नंबर होना चाहिए जो तीन से तीन बार जाए, तीन इंटू तीन नौ, और शेषफल दे दे एक, यानी तीन इंटू तीन प्लस एक, ये कितना हो गया दस, यानी इसके ऊपर वाला नंबर हो गया दस। सही है। अब इसके ऊपर वाला नंबर कैसे आएगा, इसके ऊपर वाला नंबर तब आएगा जब सात से दस बार जाएगा और दो बार बचेगा। सात से दस बार जा रहा होगा और दो बच रहा होगा, सात से दस बार जा रहा होगा और दो शेषफल दे रहा होगा, यानी बहत्तर, तो सेवेंटी टू। देखिए ये जो प्रोसेस है इसी को जब हम रिवर्स में कर देते हैं तो ये सक्सेसिव डिवीजन की ट्रिक हो जाती है। ये क्या हो जाता है बच्चों, सक्सेसिव डिवीजन की ट्रिक हो जाती है। अब बात करते हैं हम इस पर बेस्ड सवालों की, तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है सक्सेसिव डिवीजन का आपके। तो ये सवाल आ गया आपके लिए। अब यहाँ पे कह रहे हैं a number is divided by 14 leaves a remainder 3 and if the quotient thus obtained is divided by 6 we get a remainder 4। यानी अब ये दो स्टेप में चल रहा है। किसी नंबर को जब मैं 14 से डिवाइड करता हूँ तब रिमाइंडर क्या आता है 3। अब जब इसका भागफल जो आ रहा है उसे 6 से डिवाइड करता हूँ तब रिमाइंडर आ रहा है 4। What will be the remainder if the number is divided by 12? तो मैंने क्या कहा, अगर मैं यहाँ पर ये एक बार जा रहा है 6 से ऐसा नंबर जो एक बार जाए और रिमाइंडर दे 4, ऐसा क्या हो जाएगा 10। कैसे किया, six into one plus four ten. अब यहाँ पे एक ऐसा नंबर चाहिए जो 14 से 10 टाइम्स जाए और रिमाइंडर दे 3। ऐसा नंबर जो 14 से 10 टाइम्स जाए और रिमाइंडर दे 3, ऐसा नंबर होगा 143। तो यहाँ पे आपका आ गया 143। अब आपसे कहा जा रहा है अगर इस 143 को 12 से डिवाइड किया जाए, 143 को किससे डिवाइड किया जाए, 12 से डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर क्या आएगा। तो आपको पता है 12 से 11 बार ये जाएगा 132 और रिमाइंडर दे देगा 11।
बारह इंटू ग्यारह एक सौ बत्तीस होता है, तो शेषफल कितना बचेगा? ग्यारह बचेगा। Option second is the right answer, option second is the right answer. ठीक है, चलिए एक और सक्सेसिव डिवीजन पे प्रॉपर सवाल देख लेते हैं। यहां पे आपसे क्या कहा जा रहा है, a number when divided successively by, एक कोई संख्या है जो सक्सेसिवली डिवाइड हो रही है किससे, पांच, चार और तीन से, तो वो शेषफल जो देती है वो देती है चार, दो और एक। वो शेषफल क्या देती है, चार, दो और एक। अगर इसी संख्या को तीन, पांच और चार से डिवाइड किया जाए, अब नंबर क्या है थोड़ा सा पलट दिया गया, अब कहा जा रहा है तीन, पांच, चार से डिवाइड किया जाए तो शेषफल क्या प्राप्त होगा। ठीक है, अब हमें तीन शेषफल ज्ञात करने हैं, कैसे करेंगे, सेम वही प्रोसेस दोहराएंगे। ठीक है, सेम वही प्रोसेस दोहराएंगे, पांच, चार, तीन। अब मान लीजिए नंबर एक बार गया, रिमाइंडर हमारे पास क्या आ रहे थे, चार, दो, एक। ठीक है, अब मुझे पता है ये नंबर तीन से एक बार जाता है और एक रिमाइंडर देता है, तो तीन इंटू एक तीन प्लस का एक चार, यानी यहां पर जो नंबर होगा वो चार से चार बार जा रहा है, यानी फोर इंटू फोर, और रिमाइंडर दे रहा है प्लस टू, यानी four into four sixteen, sixteen plus two eighteen. यहां पे जो नंबर है वो पांच से जा रहा है अट्ठारह बार, यानी पांच इंटू अट्ठारह नब्बे और प्लस का चार नाइन्टी फोर। अब कहा जा रहा है इसी नाइन्टी फोर को, इस नाइन्टी फोर को आपको डिवाइड करना है किस किस से, तीन, पांच, चार से, किसको, नाइन्टी फोर को। तो तीन से मैंने इसे डिवाइड किया, कितनी बार जाएगा, थर्टी वन टाइम्स, रिमाइंडर देगा one, thirty one into three कितना हो जाएगा नाइन्टी थ्री, और ये रिमाइंडर आपको दे देगा वन। अब मैंने पांच से इकतीस को डिवाइड किया, पांच से इकतीस को डिवाइड किया, कितनी बार जाएगा, छह बार, पांच छह तीस, रिमाइंडर दे देगा वन। अब चार से छह को डिवाइड किया, एक बार जाएगा और रिमाइंडर दे देगा दो, यानी हमारे रिमाइंडर का सीक्वेंस क्या हो गया, one one two, one one two, यानी option second is the right answer, option second is the right answer. चलिए, तो इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी। ये जो पार्ट था, इस तरीके के सवालों को हम कहते हैं सक्सेसिव डिवीजन बच्चों। तो ये था आज का सेशन।